दोस्तों, आज हम adani wilmar लिमिटेड और adani power को डिस्कस करने वाले हैं और साथ में पूरे अदानी ग्रुप को डिस्कस करेंगे। यहाँ पे दो तीन बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि लगातार गिरावट जारी है। आज भी लगभग सभी शेयरों में बहुत भारी गिरावट हुई है। बहुत ज़बरदस्त लॉस हो रहा है इन्वेस्टर को। क्या किया जाए कुछ समझ में नहीं आ रहा है। लोग समझ रहे हैं कि कब जाके इसकी गिरावट थमेगी और हमको बेनिफिट मिल पाएगा। वैसे अगर आप देखें तो एक अच्छी खबर तो निकल कर आई आज, उसके बावजूद उसका फ़ायदा देखने को नहीं मिला। इसके पीछे वजह है दो बड़ी बैड न्यूज और उसने उस अच्छी खबर को भी दबा दिया। तो क्या है वो बैड न्यूज़ और क्या वो अच्छी खबर है जिसका फ़ायदा आने वाले समय देखने को मिल सकता है, और क्या अदानी ग्रुप के शेयरों में इस समय हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर जो भी है बेच के निकल जाना चाहिए। बहुत सारे लोग हैं जो इसमें निकलना भी चाहते हैं लेकिन लोअर सर्किट की वजह से निकल नहीं पा रहे। तो इन सारे सवालों की जवाब जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। काफ़ी लोगों ने अदानी ग्रुप में बहुत अच्छा पैसा कमाया, लेकिन वो सारा पैसा अब धीरे धीरे खत्म हो रहा है और जो प्रॉफिट था वो अब लॉस में बदलता जा रहा है। काफ़ी लोगों ने निचले लेवल से खरीदारी भी की है, लेकिन रोज़ जो प्राइस बढ़ रही थी अब वो लगातार गिर रही है और ऐसे में समझ में नहीं आ रहा कि क्या किया जाए। adani power की बात करें तो स्टॉक जो साढ़े चार सौ के आसपास पहुंच चुका था अब वो डेढ़ सौ के आसपास आ चुका है और बहुत ज़बरदस्त लॉस हो चुका है। और ये कब तक जारी रहेगा आगे जानने की कोशिश करें, क्या है अदानी स्टॉक की राय वो भी समझेंगे। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले adani wilmar लिमिटेड की बात करें, स्टॉक 414 पर आ चुका है, यानी लगातार स्टॉक में गिरावट है। आज भी 5% का लोअर सर्किट लगा, लेकिन आज ट्रेडिंग हुई है, यानी जिसको शेयर बेच रहे थे उसको मौका मिला है, क्योंकि स्टॉक की शुरुआत 425 पर हुई थी और आप देख सकते हो कि इसके बाद 443 स्टॉक ऊपर भी गया, यानी कुछ मौका मिला था, जिसको निकलने का था वो निकल पाएगा, क्योंकि स्टॉक तो आप समझो ढाई सौ के आसपास से दौड़ना शुरू था, 800 तक जाके आया, लेकिन अब ऊपर के लेवल से बहुत ज़्यादा गिरावट हो चुकी है। अभी फ़िलहाल पाँच दिन के हिसाब से इसमें फाइव परसेंट की अभी भी तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि ये लो में थ्री हंड्रेड नाइन्टी थ्री तक जाके आए और उसके बाद आपने देखा और जब रिजल्ट आया उसके बाद में दो तीन अपर सर्किट लगे, लेकिन अब फिर से गिरावट शुरू हो चुकी है। यहाँ पे जो सबसे बड़ी इसकी प्रॉब्लम थी कि हिमाचल प्रदेश में इनके वेयर हाउस के ऊपर जीएसटी की वजह से वहाँ पे रेड पड़ी थी और कहा जा रहा था कि कुछ बड़ा घोटाला निकला है, लेकिन बाद में यहाँ पे क्लेरिफिकेशन दिया गया है अदानी ग्रुप की तरफ से कि ये एक रूटीन चेकअप थी और हमने सारे के सारे डॉक्यूमेंट उनके साथ में साझा किए और उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिली है वहाँ पे और वो अपनी रूटीन चेकअप करके चले गए। तो यहाँ पे उनसे जवाब मांगा गया था सेबी की तरफ से, तो इसका जवाब दे दिया गया है adani wilmar ग्रुप ने कि हमने जो अपनी सारी की सारी जानकारी उनके साथ में साझा कर ली है और वो सेटिस्फाइड होकर चले गए।
adani power की बात करें, स्टॉक 156 पर आ चुका है, 5% का लोअर सर्किट लगा, बहुत ज़बरदस्त गिरावट हुई है और स्टॉक आप देख सकते हो कि लगातार गिर रहा है। पिछले एक महीने में स्टॉक में 43% की भारी गिरावट हो चुकी है। अब यहाँ पे देखिए तो ये जो गिरावट हुई इसके पीछे दो बड़ी वजह, एक तो मूडीज़ ने इनकी चार कंपनियों की रेटिंग को जो स्टेबल थी उसको निगेटिव कर दिया और इसके बाद में माहौल बिगड़ा, तो ये जो सबसे बड़ा रीजन रहा। अब यहाँ पे सेबी इसके ऊपर जांच कर रही है, जिस तरह से शॉर्ट सेल हुए शेयर, ये पूरी रिपोर्ट निकल कर आई, उसके बाद में क्या इस ग्रुप में प्रॉब्लम हुई, किस तरह से लोगों ने क्या इसमें कुछ खेल खेला है, ये सारी जांच सेबी कर रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो 2.5 बिलियन डॉलर का जो एफपीओ लाया गया था वो एफपीओ भी वापस लिया गया है और उसके अंदर भी काफ़ी एलिगेशन लगे कि कुछ ग्रॉफ जो, जो एंकर इन्वेस्टर है वो अदानी ग्रुप से संबंधित है। तो ये सारी की सारी जो जानकारी है सेबी 15 फरवरी को यहाँ पे देख सकते हो फाइनेंस मिनिस्ट्री के साथ में साझा करने वाली है। जो भी अब तक जो जांच हुई है उसमें जांच में क्या निकल कर आया है वो सारी जानकारी सेबी फाइनेंस मिनिस्ट्री में शेयर करने वाले हैं 15 फरवरी को। तो उसके बाद हमें देखना होगा कि सरकार की तरफ से इसमें क्या जवाब निकल के आता है। फिलहाल सेबी या फिर फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से इस मामले में कोई भी जवाब नहीं दिया गया है। अब जो गिरावट के पीछे जो दूसरी सबसे बड़ी वजह हुई कि अदानी ग्रुप ने अपने रेवेन्यू ग्रेड के टारगेट को घटा दिया है, यानी लगभग आधा कर लिया है। तो यहाँ पे जो रिपोर्ट निकल गया, गौतम अदानी ग्रुप ने आने वाले वित्त वर्ष के लिए अपनी जो रेवेन्यू ग्रोथ को घटा के 15 से लेकर 20% के आसपास कर लिया है। जो पहले इनकी ग्रोथ थी वो 40% का टारगेट था, तो लगभग उसको आधा कर लिया है। कंपनी ने अपनी स्ट्रेटजी अब बदल दी है। कंपनी अब अपने खर्च में कटौती करी, जहां से भी हो सके खर्च में कटौती करने की कोशिश की जाएगी। जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है उस सारी योजनाओं को फिलहाल बंद किया जाएगा, यानी अब नए किसी बिजनेस में एंट्री नहीं की जाएगी, बल्कि जो पुराने बिजनेस है उसमें कहाँ से बचत की जा सकती है उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। और एक तरह से देखें तो कोई भी नया बिजनेस अब शुरू नहीं किया जाएगा। और आप ये समझ सकते हैं कि एक तरह से इन्होंने अपनी वैल्यू, जो मार्केट वैल्यू है उसकी जो गिरावट है उसके बाद में डिसीजन लिया है। उन्होंने अपने रिवेन्यू ग्रोथ को भी कम कर लिया है और आने वाले इसमें खर्च में कटौती होगी और जो भी नए बिजनेस एक्वायर करने की जो कोशिश थी, जो इनकी योजनाएं थी, वो सारी फिलहाल बंद की जाएगी, यानी अब समय कोई भी नया अनाउंसमेंट नहीं किया जाएगा। लेकिन इसके बीच में अगर आप देखें तो अदानी ग्रुप की तरफ से कहा जा रहा है कि आने वाले समय में जो नए प्रोजेक्ट है उनको रोका जाएगा। लेकिन इसके बीच में उनकी तरफ से जो खबर निकल के आएगी, Adani ports and S limited की तरफ से जो पश्चिम बंगाल के ताजपुर बंदरगाह की परियोजना को आगे बढ़ाना है, उसके बारे में कहा है कि ये परियोजना के लिए हम प्रतिबद्ध हैं और इसको पूरा करेंगे, इसको हम नहीं रोकेंगे और जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल अभी कंपनी सरकार की तरफ से जो परमिशन चाहिए उस परमिशन का इंतजार करिए, जो वैधानिक औपचारिकता है वो पूरी हो जाए, सरकार की तरफ से हमको पूरी तरह से ग्रीन सिग्नल मिल जाए तो हम इस योजना को आगे बढ़ाएंगे। यानी जो बंदरगाह को विकसित करने का कामकाज है वो यहाँ पे अदानी ग्रुप की तरफ से नहीं रोका जाएगा, ये उनका कहना है। यानी कुल मिला के ये योजना आगे बढ़ेगी।
यहाँ पे एक बड़ी अपडेट एसबीआई की तरफ से निकल के आ रही है। एसबीआई की तरफ से कहा गया कि अदानी ग्रुप को 140 परसेंट कोलेटरल को मेंटेन करना होगा, यानी जो उनके गिरवी शेयर है उनकी संख्या और बढ़ानी होगी। तो आप ये देख सकते हो कि स्वामीनाथन जो एमडी है कॉर्पोरेट बैंकिंग और सब्सिडरी एसबीआई के, उनका कहना है कि अदानी ग्रुप ने अपने शेयरों को गिरवी जो थे उसमें संख्या को बढ़ाया, क्योंकि हमने यहाँ पे शेयरों के एवज में इनको लोन प्रोवाइड किया गया और इन्हें 147 का कोलेटरल को मेंटेन रखना होगा। तो जैसे ही प्राइस कम होगी, शेयरों की संख्या और बढ़ानी होगी गिरवी, तभी उसको पूरा किया जा सकता है। तो ये जो सारे गिरवी शेयर है एस बी ये एस बी आई की, एस बी आई कैप ट्रस्टी के पास ही गिरवी रखे जा रहे हैं, जो इनकी यूनिट है। स्वामीनाथन की तरफ से ये क्लेरिफाइड किया गया है कि ये कोई नया लोन प्रोवाइड नहीं किया गया अदानी ग्रुप को, बल्कि जो पुराना इनका जो, इनका साथ में लोन जो इनको प्रोवाइड किया गया उसके एवज में ही यहाँ पे अलग से शेयर गिरवी रखे गए। काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है कि एस बी आई ने इस बार इनको नया लोन और प्रोवाइड किया, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जो हमारा पुराना जो इनका लोन है उसी लोन के एवज में इनके एक्स्ट्रा शेयर हमने रखे, क्योंकि उस लिमिट को पूरा करना है। साथ में उनकी तरफ से ये कहा गया कि जो प्रोजेक्ट के लिए हमने इनको ये फंड प्रोवाइड किया था वो प्रोजेक्ट ऑलरेडी ऑपरेशनल है और उसमें कैश जनरेट हो रहा है, यानी कुल मिला के उससे कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। साथ में उनका कहना है कि हमारी जो पूरी टोटल लोन बुक है वो 31.5 लाख करोड़ के आसपास है, जिसमें से हमने 0.88% का ही जो टोटल अदानी ग्रुप पे लोन दिया हुआ है, यानी करीब 27,000 करोड़ का लोन है, जो काफ़ी कम है। और दूसरी तरफ उससे उनका कहना है कि अदानी ग्रुप के ऊपर जो हमारा लोन है उसको लेकर हमें कोई चिंता नहीं है और कारोबार इनका सही पटरी पे है बिल्कुल, और जनरेट हो रहा है कैश भी, और साथ में अगर देखें तो बिजनेस तेज़ी से बढ़ रहा है। तो भले ही इस समय अगर शेयरों की गिरावट हो रही है लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बिजनेस पटरी पे है, तो हमारा जो निवेश है वो बिल्कुल सुरक्षित है। जो हमने लोन प्रोवाइड किया है उस लोन में कोई चिंता वाली बात नहीं है, ये एसबीआई की तरफ से कहा गया है। उनकी तरफ से ये क्लेरिफाई किया गया कि हमें किसी प्रकार का कोई टेंशन नहीं है, किसी प्रकार का कोई चैलेंज नहीं है हमारे लोन के लिए, और इसलिए इस मामले में डिस्कस करने की आगे जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे अदानी ग्रुप के लिए एक राहत भरी जो खबर निकल कर आई है वो मॉरिशस से निकल कर आई है। मॉरिशस फाइनेंस सर्विस है एक जो वॉच डॉग, उन्होंने अपनी रिपोर्ट पेश की है और इस रिपोर्ट में जो ये प्रारंभिक जो रिपोर्ट निकल गई, उन्होंने पूरी जांच की है उसमें कि जो 38 अलग अलग जो वर्ल्ड लेवल की जो कंपनियां है जो यहाँ पे अदानी ग्रुप से संबंधित हो या फिर 11 फंड हाउस जो अदानी ग्रुप के साथ में बिजनेस कर रहे, उन्होंने किसी भी प्रकार का कोई कानून का उल्लंघन नहीं किया। यानी लगातार जो एलिगेशन लग रहे थे कि इसमें कुछ नियमों को ताक पे रखा गया है, तो यहाँ पे इनके तरफ से जो इनके मुख्य कार्यकारी अधिकारी है धनेश्वर नाथ विकास ठाकुर, उन्होंने कहा है कि अदानी ग्रुप की जो भी हमने जांच की उस जांच में अब तक जो निकल के आया उसमें यह कि किसी लूक प्रकार के लॉ को ब्रेक नहीं किया गया है, सारे के सारे जो काम हुए हैं वो कानून के तहत हुए। तो इसीलिए यहाँ पे जो शॉर्ट सेल के जो इल्ज़ाम लगाए गए वो यहाँ पे इस रिपोर्ट के आधार पे तो गलत साबित होते हैं, लेकिन अब ये प्रारंभिक जांच है, इसके आगे और जांच बढ़ सकती है। दूसरी तरफ उनका ये भी कहना है कि हमने अपनी ये जो जांच रिपोर्ट है सेबी के साथ अभी साझा नहीं की है और किसी सरकारी एजेंसी को इस रिपोर्ट को हमने नहीं दिखाया है, लेकिन हमारी जो जांच कहती है कि जो भी अभी तक एलिगेशन लग रहे थे वो एलिगेशन यहाँ पे सच साबित नहीं हो रहे।
इससे पहले अगर आप देखें तो मॉरिशस की दो जो कंपनियां हैं जिसमें आप देख सकते हो कि investor company great international Tusker funds और इसके अलावा आशुमत लिमिटेड, ये दो कंपनियां मॉरिशस के जिनके ऊपर एलिगेशन लगा था कि ये इन्वेस्टर है जिन्होंने एंकर इन्वेस्टर के तरीके से एफपीओ में इन्वेस्टमेंट किया और इनका जो सीधा लिंक है वो अदानी ग्रुप के साथ में, लेकिन यहाँ पे ये सारी बातें साबित नहीं हो पा रही है। तो एक तरह से देखें तो मॉरिशस की ये जांच एजेंसी है, इसने क्लीन चिट दी है फिलहाल अदानी ग्रुप को। अभी अभी सुप्रीम कोर्ट से बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। केंद्र सरकार अदानी ग्रुप और हिंडनबर्ग के मामले में एक्सपर्ट कमेटी बनाने को तैयार हो गई है। कमेटी ये देखेगी कि स्टॉक मार्केट की रेगुलेटरी के मैकेनिज्म में कोई फेरबदल की जरूरत है या नहीं। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता की कोर्ट को सील बंद लिफाफे में कमेटी की मेंबर्स के नाम देगी और मामले की अब अगली सुनवाई फ्राइडे को होने वाली है कोर्ट के अंदर। तो आप देख सकते हो कि एक नई कमेटी बनने वाली है और ये कमेटी पूरा मामला देखेगी क्या इसमें कमी रह गई है, किस तरह से ये गड़बड़ हुई है। तो आप ये समझ सकते हो कि जो सिफारिश की गई थी कि एक इसमें कमेटी बननी चाहिए, तो सरकार इसमें कमेटी बनाई जा रही है और जो भी इसके नाम होंगे उसको सील बंद लिफाफे में सुप्रीम कोर्ट को सौंपा जाएगा। तो यहाँ पे जिस तरह से कोर्ट की तरफ से कुछ चिंता व्यक्त की गई थी, अब सरकार ने उसके ऊपर कदम उठा लिया और वो कमेटी बनाने को तैयार हो गए। तो ये एक्सपर्ट कमेटी होगी जो इस पूरे मामले को देखेगी और जो भी इसमें कमी रहेगी उसको पूरा किया जाएगा, किसकी गलती है वो भी सामने आ जाएगी। तो जल्दी इसके ऊपर कुछ फैसला होने की उम्मीद है और फ्राइडे को अब कोर्ट में फिर से सुनवाई होगी। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.